संगम नगरी Prayagraj के नवाबगंज इलाके में एक ही परिवार के पांच लोगों की सामूहिक हत्या के मामले में 30 घंटे बीतने के बावजूद पुलिस के हाथ खाली हैं। वारदात के दूसरे दिन भी पुलिस अभी तक किसी भी आरोपी को गिरफ्तार नहीं कर सकी है। हालांकि शक के आधार पर कुछ लोगों को हिरासत में जरूर लिया गया है, उनसे पूछताछ की जा रही है, लेकिन पुलिस अभी तक किसी ठोस नतीजे पर नहीं पहुंच पा रही है। मामले में नाकाम रहने पर पुलिस की कार्यप्रणाली पर सवालिया निशान उठ रहे हैं। सवाल इसलिए भी उठ रहे हैं क्योंकि कल खुद मुख्यमंत्री YogiAdityanath ने इस मामले में संज्ञान लिया था, अधिकारियों को जरूरी दिशा निर्देश दिए थे, मामले में तेजी से कार्रवाई किए जाने की हिदायत दी थी, लेकिन 30 घंटे से ज्यादा का वक्त बीत चुका है और पुलिस एक भी आरोपी की गिरफ्तारी नहीं कर सकी है। इस बीच जो मृतक हैं उनकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट सामने आ गई है। परिवार के मुखिया राहुल तिवारी की पोस्टमार्टम रिपोर्ट में उसकी मौत के लिए दम घुटना बताया गया है, यानी पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो है वो खुदकुशी की तरफ इशारा कर रही है, जबकि पत्नी और तीन बेटियों की मौत की वजह ज्यादा खून बहना और शरीर पर जगह-जगह चोट होना बताया गया है। यानी पत्नी और तीन बेटियों की हत्या साफ तौर पर की गई है, जबकि मृत परिवार के मुखिया राहुल तिवारी के मौत के बारे में अभी सस्पेंस बरकरार है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि दो दिन बीत गया है, Prayagraj पुलिस आखिरकार कर क्या रही है, क्योंकि कल वारदात के बाद बड़े अफसरों ने सात-सात टीमें गठित करने का आ, की बात कही थी और ये कहा था कि ये सातों टीमें बहुत तेजी से काम करेंगी और कुछ ही घंटों के अंदर मामले का खुलासा कर दिया जाएगा। जो भी लोग वारदात में शामिल थे और जिन चार लोगों के खिलाफ नामजद एफआईआर दर्ज की गई है उन सभी को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। बहरहाल इंतजार इस बात का है कि Prayagraj पुलिस कब हरकत में आती है, कब आरोपियों की गिरफ्तारी की जाती है और कब मामले का खुलासा होता है। कैमरामैन रोहित श्रीवास्तव के साथ मोहम्मद मोइन, ABP Ganga, Prayagraj.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।